नमस्कार दोस्तों आप सभी को फिर से एक बर स्वागत है ओफिस नोटबुक की एक नय वीडियो पे दोस्तों फिलाल मैं ओपेन करके रखा हूँ लिब्रा ओफिस राइटर और यहाँ पर आप देख सकते हैं मुझको कुछ टेक्स्ट दिया गया है अगर मैं बोलू एक पर्टिकुलर पैटरन पे टेक्स्ट दिया गया है और इसको मुझको कॉनवर्ट करना है एक टेबिल पे तो फ्रेंट्स देखिए जो Microsoft Word है तो वहाँ पर हम लोग तो आसानी से इसको टेबिल पे कॉनवर्ट कर सकते हैं बट लिब्रा ओफिस राइटर पे हम लोग किस तरीके से इसको टेबिल पे कॉनवर्ट कर सकते हैं यही हम लोग इस वीडियो पे देखेंगे so without further wasting time let's jump into the topic तो friends देखिए यहाँ पर जो text मुझको दिया गया है एक particular pattern पर है तो पहले देखिए है name और पिर space दिया गया है फिर age फिर city फिर space है फिर occupation इस तरीके से दिया गया है फिर देखिए यहाँ पर उसके बाद की जो row है यहाँ पर भी देखिए john name है फिर space है उसका age फिर space है city space उसका occupation इस तरीके से देखिए हर एक का यहाँ पर name age city and उनका occupation दिया गया है तो इसको हम लोग किस तरीके से table पे convert कर सकते हैं तो पहले देखिए मैं इस text को select कर लूँगा फिर मैं चला जाओंगा table option पे और यहाँ से मैं select कर लूँगा convert text to table so friends यहाँ पर आप देख पाएंगे एक pop up आ गया है so यहाँ पर क्या बोल रहा है separate text at tabs semicolon paragraph other so यहाँ पर देखिए tap भी नहीं है semicolons भी नहीं है paragraph भी नहीं है तो यहाँ पर मैं आधर select करूँगा और यहाँ पर स्पेस है वहाँ से मैं इनको तो कोई जाब आप सिलेट कर सकते हैं फिलाल मैं यहां पर box list green को सिलेट कर रहा हूं और यहां पर मैं ok कर दूँगा फिर से मैं ok कर दूँगा तो जैसे ok किया देखिए जो text है बड़े आसानी से table पे convert हो गया है अब friends इनको यहां से आप आसानी से adjust कर सकते हैं अपने हिसाब से तो friends देखिए कितना आसान है Libra Office Writer के अंदर text को टेबिल पे convert करना आसा करता हूं आप लोग को यह वीडियो पसंद आया है अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को जरूर लाइक करें दोस्तों के साथ ज़्यादा सेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें तो friends मिलते हैं next वीडियो पे